पूर्व डिप्टी मेयर इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। पूर्णिमा जी, किस तरह से देखते हैं आप इस सबको कि कल के दिन हमारे नए पार्लियामेंट का श्री गणेश भी हुआ है और उसमें अगर किसी चीज़ के बारे में बात हुई है सबसे पहले तो वो महिला आरक्षण के बारे में बात की गई है।
कल का एक ऐतिहासिक दिन है, एक बहुत ही हमारा रिलीजियस दिन था। आपने देखा हो गणेश चतुर्थी के पावन पर्व पर हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने नतमस्तक होते हुए नए पार्लियामेंट में अपना आगमन किया है और आगमन करते ही महिलाओं को सम्मान देने का जो विषय हमेशा उनकी चर्चा में रहता है, महिला आरक्षण बिल को डिस्कशन में लाया गया है। आ, अपेक्षा यही की जा रही है कि थोड़े ही दिनों में अगर ये बिल में परिवर्तित होता है, परिवर्तित होते हुए महिलाओं को सम्मान मिलता है तो अपने आप में बहुत अच्छा कदम है। शासित आ, शासन में रहकर एक डिसीजन मेकिंग में अगर महिला का आ, अपनी रिप्रेजेंटेशन रहती है तो बहुत गौरवान्वित होंगी महिलाएं।
हम्म, हम्म, हम्म। मैम, इसी के साथ अ, अगर बात की जाए पिछले काफ़ी टाइम की, तो पिछले टाइम में और पिछली सरकारों की बात की जाए तो उस टाइम पर भी ए, हो सकता है कि इस बारे में बात चली हो, तो क्योंकि आप काफ़ी टाइम से सियासत में हैं तो क्या आप अ, अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से बता पाएंगे कि ये पहले कुछ इस बारे में बात चलती थी या नहीं?
नहीं, पिछली भी ऐसी सरकारें रही, इवन हमारी भाजपा सरकार भी रही, जब हमारे अटल बिहारी वाजपेयी जी रहे तब भी इस बिल को इंट्रोड्यूस किया गया था, लेकिन कहीं तो कई ऐसे कारण रहे, डिस्कशन में आने के बाद भी कई सत्ताओं में रहते हुए भी ये बिल जो है वो लैप्स हो गया। आपने देखा होगा कि आज लाइव डिस्कशन में हमारे मेघवाल जी ने एवरी if and but, जब से हमारी सरकारों ने इसको इंट्रोड्यूस करना शुरू किया था, एक एक तथ्य के साथ उन्होंने पार्लियामेंट रखने पार्लियामेंट में रखने का पूरा प्रयास किया गया। लेकिन आज सही वास्तविकता में लाने के लिए अगर हमारा कदम, एक सराहनीय कदम हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी ने इसको लाया है। आपने देखा है कि सब पार्टीज़ ने इनका समर्थन भी किया है, कैबिनेट अप्रूवल हो चुका है। डिस्कशन के आने के बाद में कैसा रहता है आप सबके मध्य में रहेगा।
हम्म। मैम, अ, अगर बात की जाए आज ही के दिन की, तो उमर अब्दुल्ला साहब ने एक मीटिंग जो है वो रखी हुई थी शेर कश्मीर भवन में, जहां पे उन्होंने उस मीटिंग को संबोधित करते हुए कहा कि इस बिल में अभी भी काफ़ी सारे फ्लॉज हैं, तो आप उस सब पे क्या जवाब देना चाहेंगे?
पहले एक बार अगर बिल पे अगर सभी तथ्यों को देखते हुए उस पर डिस्कशन सभी पार्टी के संयुक्त जब डिस्कशन में आता है तो जो भी if buts रहते हैं, कोई फ्ला रहता है, वो बात की बात है कि उसमें क्या अमेंड किया जाना चाहिए, क्या इनकॉर्पोरेट करना चाहिए, ताकि वो एक सही उसका स्वरूप जो है वो पब्लिक में हम ला पाएँ। ये तो बात की बातें हैं, आज उसकी एग्जिस्टेंस पे हमारी डिस्कशन हो रही है कि अगर वो एग्जिस्ट करता है उसके लिए सबकी सहमति बनती है तो एक बहुत ही पॉजिटिव स्टेप है महिला वर्ग को सम्मान देने का। आपने देखा होगा कि ये कठोर कदम हमारी केंद्र शासित प्रदेश में, जम्मू में अगर किसी ने चेंज लाई है तो यही भारतीय जनता पार्टी है। इतने अच्छे जो उन्होंने चेंजेस यहाँ पे करते हुए उन अगर महिलाओं को सम्मान दिया है पैंतीस ए को ध्वंस करके, तो यही भारतीय जनता पार्टी की आ, पार्टी है जिन्होंने ये डिसीज़न, इन्होंने कठोर डिसीज़न किया है। और अगर इस डिस्कशन को अगर बिल में वो कन्वर्ट करते हैं तो यही भारतीय जनता पार्टी है और संयुक्त एक अप्रोच है, एक कॉमन अप्रोच है सब पार्टीज़ की, मिला जुला प्रयास है। और प्रयास को परिवर्तन करना एक इम्प्लीमेंटेशन में ये भारतीय जनता पार्टी भली भांति जानती है कि कैसे इसको कानून में बदलकर हमें महिला वर्ग को सम्मान देना है।
बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए।
धन्यवाद जी।
तो ये थे मेरे साथ पूर्व डिप्टी मेयर पूर्णिमा शर्मा जी। अपनी जो राय है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर व्यक्त कीजिएगा और बताइएगा कि महिलाओं के लिए होने वाले इस आरक्षण की ये जो डिस्कशन चल रही है इसके बारे में आप लोग क्या सोचते हैं। फिलहाल मुझे दीजिएगा इजाज़त, मिलेंगे अगले वीडियो में। देखते रहिए जम्मू लद्दाख।